तो जो गाईस कैसा आप सभी एक क्यूशंवन भूसनाओ आप लोगों से आप लोग मालो एक 52 स्मारटफोन वो भाई करते हो और कोई सस्ता वाला नहीं महेंग वाला फाइज स्मार्टफोन वो भाई करते हो जिसकी प्राइस आप लोगों को 20,000 से अबो देखने को मिलती है और यहाँ पर आपकी city के अंदर 5G network है वो आचुका है जियों की तरब से 5G network है वो आचुका है लेकिन फिर भी आप लोग अपने 5G smartphone के अंदर 5G network है वो यहाँ पर यूज नहीं कार पा लिए हो क्यों कि आपकी जो company है उन्होंने आपको 5G का update है वो अभी तक भी आपर provide नहीं किया है तो same वेसा case आप लोगों को देखने को मिलता है Poco app for device के लिए तो यहाँ पर जो Poco app for device है उसके लिए पिछले 6-7 मेंचे आपर जो update है वो release नहीं किया गया है और ना ही तो MIUI 14 का update है ना ही Android 13 का update है और ना ही अभी तक 5G का update है वो यहाँ पर release किया गया है चलो माल लेते हैं Android 13 और MIUI 14 update है वो तो एक अलग update है लेकिन कम से कम 5G का जो update है वो तो आपर provide कराना ही चीए तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं POCO A4 डिवाइस के अंदर आप लोगों को इंडिया में कब तक MIUI 14, Android 13, Plus 5G अपटेट रहा को अपन विलेगा और जो पुराना वाला अपटेट कैंसिल हो चुका है उसके बाद में आप लोगों को नया वाल अपटेट है वो कब तक रिलेगा अपटेट की साइज कौन से होगी अपटेट का वर्जन नमर कौन सा होगा वीडियो को एंड तक देखते रहे हैं वीडियो गर आप लोगों को ये पसंद आती है तो आपको वीडियो को लाइक करना है वीडियो का जो लाइक टारगेट है वो है 200 लाइक का और चैनल पे अगर आप लोग पहली बारिया पर विजिट कर रहे हो तो इसको आप लोगों को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओल पर प्रेस कर लेना है ताकि जैसे इंडिया में अपटेट है वो रिलिज होगा इसके रिगार्डिंग आप लोगों को वीडियो यहीं पे मिल जाएगी अभी हम लोग फटा फट से बात कर लेते MIUI 14 और Android 13 अपटेट का स्टेटस है वो इंडिया में क्या चल रहा है तो अभी एक या फिर दो जो डिवाइज है इंडिया में उनके लिए MIUI 14 का अपटेट है वो यहां पर आया है एक तो है Xiaomi 12 Pro और जो हमारा Poco App 4 जो डिवाइज है यह भी उस लिस्ट में आता है जिसके लिए इंडिया में सबसे पहले अपटेट है वो यहां पर आना चाहिए लेकिन अभी तक भी अपटेट है वो रिलिस नहीं किया गया है जैनवरी मन्त के अदर एक अपटेट है उसकी टेस्टिंग चल रही थी सबी को लग रहा था कि यह जो अपटेट है आना वो रिलिस कर दिया जाएगा इंडिया के अंदर MIUI 14 अपटेट के साथ में लेकिन वो अपटेट है वो अब यहां पर कैंसिल हो चुका है 14.0.1.0 का आप लोगो वो अपटेट का वर्जन नमर मिलता है जो कि आप यहां पर नहीं आने वाला है और हो सकता है आपको MIUI 14.0.2.0 का जो अपटेट है वो यहां पर देखने को मिल सकता है अब बात कर लिते हैं यह जो अपटेट है वो कब तक रिलिस किया जाएगा तो आप लोग इदर लेफ्ट साइड में एक स्क्रीन शोट है ना वो देख पारेंगे यहां पर एक जो मेंबर है ना पोको टीम के यहां पर आप लोग उनका नेम भी देख सकते हो उनकी तरह से आपर एक comment आना वह आपर Twitter पर tweet किया गया है कि आप लोगों हो आपर जो POCO F4 जो device आना इसके अदर बहुत ही जलती 5G का जो update है वह आपर मिल जाएगा और most probably ये जो update है वो आपको MIUI 14 और Android 13 update के साथ में देखने को मिलेगा तो ये जो update कप तक आएगा इसके बारे में बात करेते हैं तो उनकी तरफ से तो कोई भी आप पर response नहीं मिला है कि एक week बात में या फिर दो week बात में या फिर कौन से month में मिलेगा आप लोगों ये जो update है वह आपर March की starting में देखने को मिल जाएगा अभी ये आप लोगों को फेवरेटी का month देना महाँ पर मिल रहा है सो मार्च का जो फिर्स्ट वीक ना वन से से वन के बीच में आप लोगों को update है महाँ पर कभी भी मिल सकते हैं और अगर मान लोग ये टेस्टिंग है वो जल्दी complete हो जाती है तो आप लोगों को आप लोगों को update की टोटल साइज है वो यहाँ पर देखने को मिलेगी तो यही था इस वीडियो के अंदर वीडियो कर आप लोगों को अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करना चेनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना जैसे कि इस डिवास के लिए अपटेट आएगा वीडियो आपको यहीं पर मिल जाएगी मैं मिलता आप लोगों से नेक्स वीडियो में जेहिंद वन्दमाध्रम